कलर देख सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है और ये अचार अब बनने वाला है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। आज बनाना देखेंगे राजस्थानी केर का अचार। केर का अचार बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है, ये कभी भी ख़राब नहीं होगा।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका Foodzlife में।
आज बनाना देखेंगे राजस्थानी केर का अचार। केर को लोकल भाषा में टेंटी या फिर डेला भी बोला जाता है। ये राजस्थान के जंगलों में पाई जाती है और अगस्त माह से लेकर सितंबर से अक्टूबर तक मिलती है। इन्हें हम कच्चा तोड़ते हैं पेड़ से, उसके बाद इन्हें पचाते हैं क्योंकि इनका स्वाद कुछ कसैला होता है। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना है, इसके डंठल को इनसे अलग कर लेना है। उसके बाद इन्हें नमक के पानी में दो से तीन दिन तक भिगा कर रखना है। दो दिन के बाद उस पानी से इन्हें निकाल कर खट्टी छाछ में नमक डालकर रखना है और ये छाछ हर दूसरे या तीसरे दिन आपको चेंज करते रहनी है पंद्रह दिन तक। ऐसा करने से केर का जो कसैलापन है वो निकल जाता है और केर का अचार बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो जब भी आप मार्केट से कच्ची कैर लेकर आएँ, ये प्रोसेस ज़रूर अपनाएं। कैर को बचाना है, उसके बाद ही अचार में इस्तेमाल करना है। कैर को बचाने का प्रोसेस अगर हम आपको दिखाते तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता। वीडियो को शॉर्ट करने के लिए हमने ये प्रोसेस पहले ही कर लिया है और अब ये तैयार है कैर अचार में जाने के लिए, लेकिन अभी कुछ काम बाकी है। इस कैर को हम सुखा लेंगे। हम इसे धूप दिखाएंगे पूरे दिन की, या फिर आप इसे फ़ैन की हवा में सुखा लीजिए। हर किसी के घर पे धूप अच्छी अवेलेबल नहीं होती है, तो आप इसे एक कॉटन के कपड़े पे डालिए, उसके बाद इसे फ़ैन की हवा में सुखाइए। 10 से 12 घंटे काफ़ी होते हैं सुखाने के लिए। कैर को सूखने देते हैं। आइए इनके मसाले देख लेते हैं कि इनमें कौन-कौन से मसाले जाएंगे। कैर वजन में 500 ग्राम के करीब हैं, तो इसके हिसाब से चार बड़े चम्मच सौंफ लेंगे, यानी कि एक चौथाई कप सौंफ, दो बड़े चम्मच दाना मेथी लेंगे। ये सभी मसाले ग्राम में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर मेंशन है। तीन बड़े चम्मच राई लेंगे। कैर को हम राई से खट्टा करेंगे, तो यहाँ पर हमने काली वाली राई ली है। आप बारीक वाली राई या फिर मीडियम साइज़ की राई जो आती है, जैसे कि ये ये भी ले सकते हैं। कैर के कसैले स्वाद की वजह से हम कैर को थोड़ा खट्टा करते हैं। कैर के अचार को खट्टा करने के लिए हम तीन और चीज़ें इस्तेमाल में ले सकते हैं। वो चीज़ें हम आपको वीडियो के अंत में बताएंगे। यहाँ पर अचार का कलर और रंगत अच्छी आए, इसके लिए हम इसमें तीन बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर लेंगे। अब बारी आती है नमक की, तो यहाँ पर आप काला और सफ़ेद दोनों नमक ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पर दो से ढाई चम्मच, दो से ढाई बड़े चम्मच पिंक सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। इसके अलावा एक चौथाई छोटा चम्मच हींग ऐड कर लेंगे।
और अब हम इन्हें दरदरा पीसेंगे। मोटा मोटा ही पीसना है ताकि इसमें थोड़े खड़े मसाले भी दिखाई दें, जिससे स्वाद अचार का अच्छा आता है। इस तरीके का टेक्सचर कुछ होना चाहिए। हमारे मसाले रेडी हैं। अब हमने यहाँ पर सूखी हुई कैर ले ली है। ये सूख कर रेडी है। आप इसे चेक करना चाहते हैं कि इसमें नमी है या नहीं तो इन्हें मुट्ठी में ऐसे बांधिए और उसके बाद मुट्ठी खोलिए। अगर आपके हाथ में थोड़ी सी भी नमी रह जाती है या पानी दिखता है तो आप इन्हें थोड़ा और सुखा लीजिए। यहाँ पर हमारी कैर अच्छे से सूख चुकी है। अब बारी आती है इसके अंदर सभी मसाले ऐड करने की। जो मसाले हमने पीस कर तैयार किए थे वो हम ऐड कर लेंगे। मेक श्योर कि आपके मसालों में नमी नहीं होनी चाहिए। अगर नमी है तो मसालों को धूप दिखा लें या फिर तवे पे सेक लें। आधा छोटा चम्मच मंगरेल या फिर कलौंजी या फिर इन्हें हम निजला सीड्स भी बोलते हैं, ये ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच खड़ी सौंफ और साबुत मेथी दाना ऐड करेंगे। ये थोड़े से साबुत मसाले अचार में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब इसके अंदर हम सरसों का तेल ऐड करेंगे। सरसों का तेल ही ऐड कीजिएगा, इससे आपका अचार लंबे समय तक प्रिजर्व रहेगा। ये नेचुरल प्रिजर्वेटिव का काम करता है। सरसों का तेल गरम कीजिए, ठंडा कीजिए, उसके बाद ऐड कीजिए। और यदि आपके घर में अच्छी धूप आती है, आप इस अचार को कड़क धूप दिखाने वाले हैं, तो फिर आप कच्चा तेल भी ऐड कर सकते हैं। सरसों का तेल और नमक दो नेचुरल प्रिजर्वेटिव है जो अचार को ख़राब नहीं होने देते। अब इस अचार को थोड़ा सा तीखा फ्लेवर देने के लिए कुटी हुई लाल मिर्च और थोड़ा सा रंगत के लिए एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा सा तेल और ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने आपसे कहा था कि हम वीडियो के अंत में बताएंगे कि इस अचार को खट्टा और किन किन चीज़ों से किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन हैं। पहला, कच्ची कैरी यानी कि कच्ची अम्बी को ग्रेट करके, कद्दूकस करके इसमें ऐड किया जा सकता है, या फिर कैरी का सीज़न नहीं है तो पिसी खटाई या फिर सिरका, सफ़ेद सिरका या कोई भी सिरका ऐड कर सकते हैं। इस अचार को थोड़ी देर के लिए ढककर रखेंगे ताकि मसाले फूल सके तेल के साथ। दो से तीन घंटे बीत चुके हैं। इस अचार को हमने यूं ही छोड़ दिया था। अब इसके मसाले तेल के साथ अच्छे से फूल चुके हैं। आप कलर देख सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है और ये अचार अब बनने वाला है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। अगर आप इस अचार को और ज़्यादा खट्टा करना चाहते हैं तो इसमें आमचूर पाउडर या कच्ची कैरी को कद्दूकस कीजिए, वो मिलाइए या फिर विनेगर मिलाइए। अचार लंबे समय तक चले इसके लिए आपने अचार को स्टोर करना है किसी कांच की बॉटल में या फिर चीनी मिट्टी की या फिर मिट्टी के बर्तन में। कांच का जार या फिर कोई भी बर्तन जिसमें आप अचार स्टोर कर रहे हैं सूखा, साफ़ सुथरा और स्टरलाइज होना चाहिए। जब भी अचार की बॉटल को आप धूप में रखें, अचार की बॉटल के मुंह पर इस तरीके से टिश्यू पेपर या फिर कॉटन का कपड़ा बांधिए, उसके बाद ढक्कन लगाइए ताकि ये वेपोराइजेशन की प्रक्रिया से बचा रहे, यानी कि इसके अंदर से जो भाप बनेगी वो अचार के अंदर जाकर ख़राब ना करे अचार को। अब अचार लंबे समय तक प्रिजर्व रहे, ख़राब ना हो, इसके लिए आप इसमें पर्याप्त मात्रा में सरसों का तेल मिलाइए। सरसों के तेल में अगर अचार डूबा रहेगा तो ये कभी भी ख़राब नहीं होगा, आपका अचार नेचुरली प्रिजर्व रहेगा।
आपने अचार में तेल कम इस्तेमाल करना हो तो अचार को बॉटल में दबा दबा कर भरिए, उसके बाद इसके अंदर तेल की आवश्यकता कम ही पड़ेगी। ये अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो एक लाइक अभी दीजिए और शेयर कीजिए इसे अपने दोस्तों के साथ। ऐसी तमाम Pickles वीडियो देखने के लिए या फिर स्ट्रीट फूड देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। और अगर फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो एंड लाइक कर सकते हैं। Thank you for watching.